मुंबई में फिल्म स्टार salman khan के घर पर हुआ हमला वास्तव में अंडरवर्ल्ड की लड़ाई है। दिलचस्प यह है कि इस लड़ाई के आका विदेशों में बैठे हुए हैं और जिन आकाओं के बीच ये लड़ाई हो रही है उनमें सबसे मुख्य किरदार है पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई, जिसके इशारे पर कभी अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम मुंबई अंडरवर्ल्ड पर अपना राज करता था। दाऊद का खौफ मुंबई पर इस कदर हावी था कि मुंबई का बड़े से बड़े बिजनेसमैन हो या फिर फिल्म निर्माता, उन्होंने दाऊद की एक धमकी पर करोड़ों रुपए की रकम हवाला के जरिए दाऊद और उसके गुर्गे शकील या दूसरे लोगों तक पहुंचा दी, जिन्हें दाऊद या डी कंपनी ने कहा। मुंबई को एक बड़े हब के तौर पर माना जाता था और ये माना जाता था कि दाऊद की जो कमाई का एक बड़ा हिस्सा है वो मुंबई से आता है, क्योंकि मुंबई औद्योगिक राजधानी भी है। दाऊद का एक कब्जा मुंबई पर पिछले काफ़ी लंबे अरसे से चला आ रहा था और दाऊद ने इस पूरी उगाही की जिम्मेदारी का रैकेट अपने दाहिने हाथ छोटा शकील को सौंपा हुआ था। दिलचस्प बात यह भी है कि दाऊद ने उगाही का रैकेट चलाने का जो जिम्मा है वो अपने छोटे भाई अनीस इब्राहिम को नहीं सौंपा था, क्योंकि उसे डर था कि अनीस इब्राहिम जो उगाही से मिलने वाली रकम है उसमें हेरा फेरी कर सकता है, और उसने ये पूरे का पूरा जिम्मा अपने दाहिने हाथ छोटा शकील को सौंपा था, जो दुबई में रहकर मुंबई से वसूली कर रहा था और इस वसूली को लेने में उसके एक इशारे पर मुंबई में गोली चल जाती थी। और छोटा शकील का सबसे जो रटा रटाया वाक्य था वो था कि 45 रुपए की एक गोली और 400 रुपए का एक लड़का आपका काम तमाम कर देगा, अन्यथा आप इतना पैसा यहाँ पर इस आदमी के जरिए पहुंचा दें। यानी 445 रुपए के खेल में करोड़ों रुपए की देनदारी हो जाती थी अंडरवर्ल्ड को। छोटा शकील के इशारे पर मुंबई में धंधा पिछले काफ़ी समय से लगातार चला रहा था। हालांकि मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच और खुफिया एजेंसियों ने इस धंधे को रोकने की कई बार कोशिश की, लेकिन ये धंधा कभी रुका नहीं। लेकिन अब इस धंधे पर कब्जा करने के लिए एक दूसरा गिरोह आ गया है, लॉरेंस बिश्नोई गैंग, और उसके अलावा उससे जुड़े हुए जो अंडरवर्ल्ड के लोग हैं, जो विदेशों में रहकर भारत में अपना सिक्का जमाना चाहते हैं, उनके निशाने पर अब मुंबई है। और salman khan के घर पर हमला करके उन्होंने एक तरह से मैसेज दे दिया है कि अब यहाँ पर दाऊद और छोटा शकील का कोई रोल नहीं है। इसीलिए उन्होंने जो धमकी भरा लेटर भेजा है उसमें भी स्पष्ट तौर पर कहा है कि दाऊद और शकील उनके सामने कुछ भी नहीं है। यहाँ तक कि दाऊद और शकील के बारे में बड़ी ही छोटी भाषा का प्रयोग किया गया है, जो ये जताने की कोशिश की गई है कि अब भविष्य में अगर मुंबई मुंबई से कोई उगाही होगी तो वो दाऊद और डी कंपनी को नहीं जाएगी, बल्कि इस दूसरे गिरोह को जाएगी। यानी इस गिरोह का ये ये पहली कोशिश है फिल्म स्टार salman khan के घर पर हमला करके कि मुंबई से मुंबई को जो उगाही का हब माना जाता है वहाँ से उगाही की जो रकम है अब वो दूसरे गिरोह तक आए। देखना ये होगा कि आने वाले समय में ये दूसरा गिरोह, जिसे हरियाणा, पंजाब और दूसरे गैंगस्टर्स का सहयोग प्राप्त है और जिसके आका वास्तव में विदेशों में बैठे हुए हैं और देखा जाए तो पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के इशारे पर ही काम कर रहे हैं। आने वाले दिनों में ये गिरोह कहां तक अपना कब्जा मुंबई पर फैला पाता है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन ये तय है कि आने वाले दिनों में इस अंडरवर्ल्ड की लड़ाई में कई लोगों की जानें जरूर जा सकती हैं।